नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. तो आज हमारे पास एक monitor आया है dell का 18.5 इंच का, और इसमें जो प्रॉब्लम है ये नो पावर है। मतलब इसमें अगर हम सप्लाई देंगे तो इसमें इंडिकेटर वगैरह नहीं चल रहा है और ना ही dell लोगो लिख के आ रहा है। तो हमने इसका पावर केबल लगाया और पावर बटन का भी प्रेस कर दिया, लेकिन यहाँ पे कोई इंडिकेटर वगैरह नहीं चल रहा है और ना ही dell का जो लोगो होता है वो लिख के आ रहा है। तो चलिए एक बार हम इसका जो मॉडल नंबर है, मॉडल नंबर आप लोगों को दिखा देते हैं। देखिए यहाँ पे मॉडल नंबर लिखा हुआ है D one nine one eight H O और राइट साइड में देखिए लिखा हुआ है D one nine one eight H, देख सकते हैं ये। तो इसको हम पहले खोलेंगे, खोल के दिखाएंगे आगे इसमें कहाँ से प्रॉब्लम हो रहा है। तो चलिए एक बार हम इसको खोल के आगे चल के दिखाते हैं। पीछे का ढक्कन हमने खोल लिया है, देख सकते हैं इसका एल वी डी आर जो कनेक्टर है उसको अलग कर दिए हैं और यहाँ पे जो बैकलाइट का कनेक्शन था वो भी अलग कर दिए हैं। और ये देखिए इसका पावर बटन, फ्रंट पैनल का जो बटन है, हम इस इसका जो पैनल है इसको साइड में कर देते हैं और एस एम पी एस को खोल के बाहर निकालते हैं। एस एम पी एस को खोलने के लिए यहाँ पे जो स्क्रू वगैरह लगा हुआ है सारे को खोलना पड़ेगा, तो मैं एक एक करके खोल के आगे चल के दिखाता हूँ। देख सकते हैं हमने जो एस एम पी एस था इसको हमने अलग कर दिए हैं। उसके साथ में इसका जो फ्रंट पैनल का जो पावर बटन वगैरह है इसको हमने लगा के रखे हैं ताकि इसमें इंडिकेटर वगैरह है ये हमको चेक करने में आसानी होगी। तो पहले हम क्या करेंगे, एस एम पी एस का जो इनपुट सेक्शन है इनपुट सेक्शन में चेक करेंगे। अगर इनपुट सेक्शन में कोई प्रॉब्लम नहीं आता है तो उसका जो आउटपुट सेक्शन है उस पर चेक करेंगे। तो पहले एक बार एसी का कनेक्टर है इसको हम लगा के देख लेते हैं ये कहाँ से प्रॉब्लम आ रहा है और इसका सॉल्यूशन भी देखें करेंगे। तो देखिए इसका जो एसी का कनेक्टर है, एसी का कनेक्टर हमने लगा दिया है और मल्टीमीटर को अभी हम 600 वोल्ट डीसी पे सेट करेंगे, क्योंकि डायरेक्ट अभी हम फिल्टर में चेक करेंगे। अगर फिल्टर में चेक कर लेंगे तो फिल्टर के आगे जितना सारा कंपोनेंट लगा हुआ है वो हमको पता चल जाएगा कि सही है कि नहीं। तो देखिए फिल्टर में हमको 350 वोल्ट के आसपास होना चाहिए मेन फिल्टर में। देखिए 341, 342, यहाँ पे 340 वोल्ट के आसपास यहाँ पे बन रहा है। मतलब मेन फिल्टर के आगे जितना सारा कंपोनेंट लगा हुआ है, जैसा कि आपका हो गया है thermistor, fuse, choke coil, diode, ये सारा हमारा जो कंपोनेंट है ये ओके। अभी इसको हम खोल देंगे। इसका जो मेन पावर मॉसफेट है, जो स्विचिंग मॉसफेट है, इसको एक बार चेक कर लेते हैं। अगर इसमें प्रॉब्लम रहेगा तो आगे सप्लाई नहीं बन पाएगा। तो देखिए यहाँ पे जो मेन मॉसफेट है इसको हमने चेक कर लिया है, यहाँ पे कोई शॉर्टिंग नहीं बता रहा है। तो भी इनपुट सेक्शन में जितना सारा कंपोनेंट था, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, फिल्टर हो गया, डायोड हो गया, चोक कॉइल हो गया, थर्मिस्टर हो गया, फ्यूज हो गया, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। प्रॉब्लम जो अभी लग रहा है ये आउटपुट सेक्शन में हो सकता है। तो आउटपुट सेक्शन में ज़्यादातर क्या प्रॉब्लम हो सकता है चलिए देखते हैं। देखिए आउटपुट सेक्शन में 3 फिल्टर कैपेसिटर लगा हुआ है और 2 स्कॉटकी डायोड लगा हुआ है। तो ज़्यादातर क्या प्रॉब्लम होता है, ज़्यादातर आउटपुट सेक्शन में जो कैपेसिटर है ये ख़राब होता है या तो फिर स्कॉट की डायोड ख़राब होता है। तो अभी हम क्या करेंगे, अभी हम जो स्कॉट के डायोड लगा हुआ है यहाँ पे, स्कॉट के डायोड को हम पहले चेक कर लेते हैं कि इसमें प्रॉब्लम है कि नहीं। तो देखिए देखिए इस डायोड पे रीडिंग आ रहा है, कोई बीप नहीं आ रहा है, मतलब ये जो डायोड है ये हमारा सही है। अभी दूसरा चेक करते हैं। देखिए फॉरवर्ड और रिवर्स से जब हम चेक कर रहे हैं तभी इसमें कंटिन्यूटी बीप आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे दो जो डायोड है, एक में फाइव वोल्ट आउटपुट होता है और एक में चौदह पंद्रह वोल्ट के आसपास आउट होता है। तो ये दोनों जो डायोड है इसमें से एक जो डायोड है, जो ये डायोड ये शॉर्टिंग है, तो इसको हम चेंज कर देंगे और चेंज करके आपको आगे चल के दिखाएंगे।
ये एक बार ये डायोड जो है शॉर्टिंग में बता रहा है। तो अभी क्या करेंगे, ये जो दो सॉरी यहाँ पे जो दो स्कॉट के डायोड लगा हुआ है, स्कॉट के डायोड को एक बार चेक कर लेते हैं,
तो अभी हम क्या करेंगे, सोल्डर वायर लेके यहाँ पे थोड़ा सा मेल्ट कर देंगे, क्योंकि ये टू लेयर पीसीबी है, ये दोनों साइड से ये सोल्डरिंग किया गया है।
वन बाय वन चेक करेंगे।
इसको अच्छे से निकाल के हम आगे चल के आपको दिखाते हैं। तो देख सकते हैं जो शॉर्टिंग डायोड था, शॉर्टिंग डायोड को हमने निकाल दिए हैं। देखिए अभी इसका जो सरफेस है, सरफेस पे एक बार चेक कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे कोई शॉर्टिंग नहीं बता रहा है, मतलब हमारा जो डायोड है, डायोड था वो सिर्फ डायोड ही ख़राब था। अगर हम डायोड यहाँ पे अगर दूसरा डायोड रिप्लेस कर देंगे तो हमारा जो एस एम पी एस है ये रेडी हो जाएगा। देखिए कंटिन्यूटी बीप दे रहा है, देखिए दोनों साइड से इसमें बीप आ रहा है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसकी जगह पे अच्छे से क्लीन करेंगे और इसकी जगह पे हम दूसरा डायोड हम लगाएंगे। तो इसका जो मॉडल था S R three one five zero, और अभी हम इसकी जगह पे दूसरा एक डायोड लगाएंगे। इससे पहले एक बार क्लीन करके आपको आगे लगा के दिखाते हैं। तो यहाँ पे जो डायोड था, स्कॉट की diode S P three one five zero, और जो हम रिप्लेस कर रहे हैं S R three one double zero, और ये टू लेयर पी सी बी है, तो इसको अच्छे से क्लीन करके अच्छे से सोल्डरिंग करना पड़ेगा, क्योंकि ये दोनों साइड से ये पीसीबी बना हुआ है। तो इसको हम लगा के साफ करके आगे चल के दिखाते हैं। तो देख सकते हैं अच्छे से इसको सोल्डरिंग करके क्लीन कर दिया, और अभी हम इसमें सप्लाई देके चेक करेंगे कि हमारा जो एस एम पी एस है monitor का ये रेडी हुआ है कि नहीं। तो पहले एसी का जो कनेक्टर है इसको हम लगा लेते हैं। तो एसी का कनेक्टर हम लगाएंगे और इसमें सप्लाई देके चेक करके देखते हैं कि हमारा जो एस एम पी एस है वो प्रॉपर काम कर रहा है कि नहीं। वोल्टेज वगैरह भी हम एक बार सारे कुछ चेक कर लेंगे। तो देखिए जैसे ही पावर हमने दे दिया है, देख सकते हैं यहाँ पे जो ब्लू इंडिकेटर है ये आ गया है, मतलब हमारा जो एस एम पी एस है ये रेडी हो गया है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसका जो वोल्टेज है वोल्टेज को भी आप, आपको एक बार हम चेक करके दिखा देते हैं। देखिए यहाँ पे जो जो वोल्टेज बनना चाहिए था, देखिए यहाँ पे आपका एक में पाँच वोल्ट आएगा और एक में चौदह पंद्रह के आसपास आएगा। देखिए यहाँ पे सोलह वोल्ट के आसपास दिखा रहा है। अभी देखिए यहाँ पे मैं आपको बैकलाइट का वोल्टेज भी दिखा देता हूँ। देखिए और अभी बैकलाइट कनेक्शन नहीं है इसलिए सोलह वोल्ट के आसपास दिखा रहा है। ये रेगुलेटर पे देखिए one point two three point three इसमें आ जाएगा, मतलब इस, इसमें जो रिक्वायरमेंट वोल्टेज है ये सारे बन रहा है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको जो पैनल है पैनल को लगा के चेक करके आपको दिखाते हैं। तो पहले हम इसका जो एसी कनेक्टर है इसको हम निकाल देंगे। एक सौ वाट का बल्ब लेंगे, इसका जो मेन फिल्टर है इसको हम डिस्चार्ज कर देंगे ताकि शॉक ना लगे हमें। ये सावधानी आपको रखना पड़ेगा, हर बार काम करने का टाइम आपको ध्यान रखना होगा कि खुद का कुछ नुकसान ना हो जाए। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो कनेक्टर वगैरह है इसको हम लगाएंगे, एल वी डी एस को भी लगाएंगे, उसका बैकलाइट वगैरह लगाएंगे, नीचे एक पेपर दे देंगे ताकि इसमें प्रोटेक्ट हो जाएगा, नहीं तो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं एल वी डी एस को केबल को हमने लगा दिए हैं। अभी इसका बैकलाइट का कनेक्शन हम लगाएंगे, बैकलाइट का कनेक्शन भी लगा दिए हैं। अभी इसमें जो एसी का कनेक्टर है, एसी की जो कॉर्ड है इसको हम लगाएंगे। देखिए हमने लगा दिए हैं। अभी आपको हम monitor को घुमा के दिखाते हैं कि इसमें जो dell जो लोगो आ रहा है कि नहीं और इसका इंडिकेटर वगैरह मतलब डिस्प्ले आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ये हम आपको एक बार चेक करके दिखा देते हैं। अगर इसमें आ जाएगा डिस्प्ले वगैरह तो हम इसका जो वीजीए केबल है उसके थ्रू भी एक बार दिखा देंगे। तो देखिए अभी हम इस पर सप्लाई देंगे। सप्लाई देने के बाद देखते हैं। देखिए सप्लाई दे दिया और यहाँ पे देखिए dell का लोगो भी आ गया है और हमारा जो monitor है ये monitor हो गया है। अभी एक बार वीजीए केबल पे चेक कर लेते हैं। देखिए वीजीए केबल लगा दिया, अभी देखिए वीजीए केबल पे अभी भी आ गया है। तो थैंक यू गाइस, वीडियो कैसा था कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब करके नहीं रखे हैं तो प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.